कि दोस्तों यदी आप चाहते हैं कि आप एक अच्छे स्टेनराफर बने और आप अच्छी स्पीड से शॉट हैं को लिख सकें तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपनी जो शॉट हैं की भुक है उसका जादा जादा अध्यन करना होगई जतनी जादा जादा उसकी प्रैक् आउटलाइनों का भी विसेज ध्यान देना है आउटलाइने आपकी जितनी ज्यादा के लिए रहोंगी उतना ही आपको आसानी होगी आउटलाइने ना ज्यादा बड़ी होनी चाहिए ना छोटी होनी चाहिए आउटलाइने सही होनी चाहिए सही दिसा में बननी चाहिए जिस में कुल 400 सब्द होंगे और इसकी स्पीड है 80 सब्द प्रत्मनेट तो आप से कुछी देर में एक डिक्टेशन आप लिखने के लिए त्यार हो जाएए महोदय योजना पर बाद बिवाद सचे अर्थ में एक राष्टिय विचार विमर्ष का अवशर है और मुझे प्रशनता है कि सदश्यों ने इसे गंभीरता पूर्बक लिया है हाला कि इसकी आलोचना भी बहुत हुई है ऐसी आलोचना सुनने के हम अभ्यस्त हो चुकी है पहले इसका लक्ष योजना का बिचार ही हुआ करता था सौभाग्य से वह बात अब नहीं रह गई है और हम बिकास की ऐसी सीडी पर पहुँच चुके हैं जब मुझे आसा है कि सभी दल योजना के विचार का अनुमोधन करते हैं कुछ ने योजना के कुछ अन्सों का अनुमोधन किया है और अपनी आलोचना अनेक कारिक्रम को लागू करने के तरीके के लिए सुरक्षित रखी है कही सदश्य ऐसे हैं जो योजना के हमारे धंग को बिलकुल पसंद नहीं करते हैं पैरग्राफ महोदे अब इसपश्ट है कि हम मैंसे प्रतेक व्यक्ति के रूप में नहीं बल कि दल के प्रतनिधी के रूप में कुछ बिचारों के पक्ष में हैं और कारिसंचालन के किनी बिसे इस तरीकों को पसंद करता है हमने पर्याप्त बिचार बिमर्स और सोचने समझने के बाद यह निश्चे किया है कि हमें किस प्रकार का योजना आयोग बनाना चाहिए और आयोग को किस धंग से काम करना चाहिए योजना आयोग में निर्दलिय स्वतंत्र विचारों वाले और गेर राजनी तिक विशेशग्य होते हैं लेकिन वे पूरी तरह से योजना के लिए जिम्मेदार नहीं होते योजना का निर्मान प्रत्यक राज्य के विविन इस्तरों के लोगों के साथ अनेग विचार विन्मयों के आधार पर होता है और अंत तहव से अंतिम रूप देने के लिए राश्ट्रिय विकास परिशद में प्रस्तुत किया जाता है जिसके अंतरगत सभी मुख्यमंत्री होते हैं जिनमें अनेक अन्यदलों के होते हैं वे मिल बैठकर अपने विचार व्यक्त करते हैं यह ठीक है कि इन बैठकों में मतभेद भी होता है जो सामान्य तह योजना के तरीकों को लेकर नहीं बलकि अधिकांश तह इस पर होता है कि किस राज्य को कितना पैसा मिलना चाहिए हम जानते हैं कि हमारा कोई भी ऐसा कारिक्रम नहीं है जो हमारी पूरी जन संख्या की जरूरत के लिए पर्याप्त हो सभी समय उपलब्द साधनों और जनता की आवश्यक्ता के बीच सामन जस्य के लिए प्रयास करना होता है यह सोचना होता है कि क्या किया जाना चाहिए अथवा एक दूसरे छेत्र के लिए क्या किया जाना चाहिए कुल मिलाकर यह योजना अगले चार बर्षों के लिए प्रगती का घोशना पत्र है महोदे दुर्भागे की बात यह है कि देश में सभी लोग यह मानते हैं कि सिक्षा में प्रगती नहीं हुई है सिक्षा पद्धुती में आमूल चूल परवर्तन नहीं हुए है लेकिन फिर भी इस दिशा में कुछ किया नहीं जाता है फुल स्टॉप दोस्तों यह थी हमारी पांच मिर्ट की डिक्टेशन उम्मीद है आपको मारा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखका जरूर भीजिएगा एक नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी फिर से हाजर होंगे तब तक के लिए जैहिन दोस्तों